फ्री crash course के साथ रिवीजन में रखो एक कदम आगे। आज ही Allen app download करें।
Hello everyone and I hope that आपका हिंदी का एग्जाम बहुत ही तगड़ा शानदार गया होगा। देखो एग्जाम हो चुका है अब आपका और अब आपको तैयारी करनी है English के एग्जाम की। नाउ मैं आपको बताने वाली हूँ कि लास्ट फाइव डेज के अंदर आप कैसे अपने English का प्रिपरेशन कर सकते हो अगर साल भर आपने बुक्स को खोलकर भी नहीं देखा है तो भी। I know very well और सबका पता है यही होता है लास्ट में कि मैम हमने नहीं रीड किया था, English को बहुत ही लाइटली ले लिया था एंड ऑल। बट यहाँ बता दूं मैं सबसे ज्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट कौन सा होता है, English ही होता है, that you know very well. अब बात करते हैं विदाउट एनी बकवास कि भाई कैसे कर लेंगे हम मैम, है ना, कैसे हमें कर लेना है कोई भी काम को। तो ये फाइव डेज है ना, इसमें आपको डू और डाई वाली सिचुएशन में रहना, डू और डाई वाली सिचुएशन में रहना है कि या तो करके दिखा देंगे हम या फिर हम फोड़ के ही आ जाएंगे एग्जाम। दोनों में पॉजिटिव रहना है आपको। देखो पूरे साल नहीं किया कोई दिक्कत नहीं, अभी भी तुम्हें बहुत अच्छा खासा गैप मिला हुआ है। इस गैप का यूटिलाइजेशन कैसे करोगे? देखो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को तुम्हारा एग्जाम है, तो यहाँ पे तुम अभी हिंदी का एग्जाम देके आ चुके हो। हिंदी का एग्जाम देने के आने के बाद में you will take a rest definitely, क्योंकि तुमने मॉर्निंग से पढ़ाई करी होगी हिंदी की एंड अच्छे से कॉन्फिडेंस भी आ गया होगा कि how you have to give your exams, board में कैसा होता है, क्या सिनेरियो है, मेरी सिटिंग कहाँ है, जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में रहता है, ये सारी चीजें हो गई हैं। अभी अभी तुम्हें सिक्योरली सेफली सिर्फ एक चीज के बारे में सोचना है कि अब English के एग्जाम को कैसे फोड़ के आएंगे, कैसे मजे ही मजे में एग्जाम को करना है। देखो as an offline teacher as well as online teacher, मैं आपको वो सारी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी इन these sessions कि कैसे आप एग्जामिनर को अच्छे से आंसर लिख के प्रेजेंट करके अपना बना सकते हो, अपने नंबर्स ग्रैब कर सकते हो। देखो बातें बहुत सारे लोग बहुत करते होंगे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, आज तक मैंने इस तरीके की बात भी नहीं की है, बट मैं सिर्फ अपनी बात बता देती हूँ कि मैंने ऑफलाइन भी पढ़ाया, सीबीएसई की सारी ट्रेनिंग्स लिए, सेमिनार्स किए, वेबिनार्स किए, सब कुछ अटेंड किया। सो I know कि वो ऑफलाइन में जो अप्रोच रहती है, जैसे मैंने क्वेश्चन पेपर जो आते हैं हमारे पास में, कैसे हम क्वेश्चन पेपर्स बना करके भेजते हैं, क्या अप्रोच रहती है, आंसर शीट्स में अगर मैंने आंसर शीट्स चेक करी है सीबीएसई के स्टूडेंट्स की, तो हम क्या देखते हैं, क्या क्राइटेरिया होता है, क्या इंस्ट्रक्शंस हमको मिलते हैं, वो सारी चीजें बोनस मैं यहाँ पे तुम्हें बताऊंगी। इन दिस सेशन मैं बताऊंगी, ये सारे सेशंस तुम्हारे लिए होंगे, उसमें मैं सब बताऊंगी कि अगर तुम्हारा रीडिंग और राइटिंग वाला सेक्शन है तो क्या टीचर देखता है, किस तरीके का आंसर आपको प्रेजेंटेबल बनाएगा, कैसे आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, पोएम में जो एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं वो क्या पूछने के लिए होते हैं बेसिकली, क्योंकि इंस्ट्रक्शन आपको दिया होता है रीड द पैसेज केयरफुली, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी क्वेश्चन तो आपके पैसेज में से कहीं भी अटक ही नहीं रहा होता है, because ये सीबीएसई है, है ना, कोई भी हल्का फुल्का एग्जाम नहीं है, सीबीएसई है, सीबीएसई आज तक ऐसे ही करके आया है कि आप उनको कभी भी पहले से प्री डिटरमाइन करके नहीं बता सकते हो कि उनका क्वेश्चन पेपर कैसा बनने वाला है या वो हाई लेवल का किस तरीके का क्वेश्चन पेपर बनाएंगे। सो, ये सारी चीजें मैं आपको यहाँ पे गाइडेंस भी दूंगी। देख लो फटाफट से मेरा टाइम टेबल, जो मेरा टाइम टेबल है वो फुल्ली डेडिकेटेड टू यू है। ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को टेन ए एम के अराउंड तो तुम्हारा एग्जाम चल रहा होगा। इवनिंग में सेवन पी एम पे मैं तुम्हें कराऊंगी सबसे पहले ही मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन। मैम सबसे पहले ही मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन क्यों? या फिर हो सकता है बहुत सारे बोलेंगे अरे इनको तो कंसेप्ट तो बताया ही नहीं, समरी तो पता ही नहीं है इनको, है ना। तो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस क्यों? क्योंकि अगर तुम्हें समरी पता है नहीं पता है, तुमने चैप्टर्स रीड किया है नहीं किया, वैसे तो मुझे पता है कि तुम लोगों ने चैप्टर्स रीड किए होते हैं और आज तक तुमने स्कूल में और इवन ऑनलाइन भी दोनों जगह जाकर के कहीं ना कहीं सारे सब्जेक्ट्स की थ्योरी तो पता होती है, सारे जो टॉपिक्स है तुम्हारे चैप्टर्स हैं उनकी थ्योरी कहीं ना कहीं पता होती है कि ये स्टोरी किससे रिलेटेड है। नहीं भी पता है तो यहाँ जब मैं ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस करवाऊंगी कि प्रीवियस टेन ईयर्स में कौन कौन से है ऐसे क्वेश्चंस जो तुम्हें बार बार पूछे गए हैं, इसके साथ तो रिस्क लेके जाना ही नहीं है, वो वाला पार्ट मैं यहाँ पे सबसे पहले करवा दूंगी। तो यहां ही सिक्योर हो जाएंगे तुम्हारे फिफ्टी परसेंट मार्क्स बच्चा। Most repeated questions from the books, क्योंकि बुक का वेटेज तुम्हें पता है फोर्टी परसेंट का है, तो फोर्टी मार्क्स तुम्हारे अगर यहाँ पे है और फोर्टी मार्क्स में से तुम्हारे मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस मैं बता दूं तो ये वो रूल बन जाता है जो मैंने तुम्हें पहले भी बताया कि ट्वेंटी परसेंट जो क्वेश्चंस है वही एटी परसेंट को कवर करते हैं। तो ये वो वाला पार्ट है, इसलिए इनको करके ही जाना है, आ जाना है सात बजे फुल हल्ला करते हुए कि ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस है, मैं इनको रिपीट करूंगा और मैं उसी वक्त तुम्हें बता भी दूंगी सारी थोड़ी थोड़ी बात कि क्या क्या है इसके अंदर, कैसे आपको आंसर प्रेजेंट करना है और कौन से चैप्टर में से, सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दो, बस आपको एफर्ट्स डालना है। यहाँ पे एफर्ट्स की बात हो रही है बेटा, है ना। नेक्स्ट आता है तुम्हारा ट्वेंटी टू फरवरी को। ट्वेंटी टू फरवरी को ये ग्रामर की क्लास होगी, कंसेप्ट बेस्ड ग्रामर। कंसेप्ट होगा तो ग्रामर अच्छे से होगी and you know very well कि ग्रामर जो है वो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है even in your answer writings as well. Grammar हो जाएगा टेन ए एम पे, याद रखना कितने बजे, टेन ए एम पे होगा तुम्हारा, एंड सेवन पी एम पे मैं करवाऊंगी पोएम्स, बिना किसी बकवास के, बिना इधर उधर की बातों के डायरेक्ट पोएम्स करवाई जाएगी, जिसके अंदर पोएम को पूरा लाइन टू लाइन मैं एक्सप्लेन करूंगी, एज वेल एज एक्सप्लेनेशन के बाद में कैसे आपके क्वेश्चंस आते हैं, कौन से लिटरेरी डिवाइसेस है, क्या थीम है, एवरीथिंग। ऐसा नहीं होता है कि सिर्फ समरी बता दी जाएगी, है ना। तो आपको everything will be included here कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं, थीम क्या है, लिटरेरी डिवाइसेस क्या है, उसकी राइमिंग स्कीम क्या है, सब कुछ कवर होगा तुम्हारा इस सेवन पीएम वाले पोएम वाले पार्ट में, ठीक है। यहां कौन सा हो गया तुम्हारा twenty two February. Moving ahead twenty third of February की बात करती हूँ। मॉर्निंग में हम करेंगे रीडिंग एंड राइटिंग। क्यों जरूरी है, देखो ये सारी चीजें ना मैंने मेरे ऑफलाइन का जो मेरा पूरा एक्सपीरियंस रहा है उसको यहाँ पे बताते हुए तुम्हारा टाइम टेबल बनाया। मैं चाहती तो इजीली स्टार्ट कर सकती थी, लेकिन मैंने क्यों इस तरीके से किया, क्योंकि आपको कंसेप्ट यहाँ समझाती हूँ। रीडिंग एंड राइटिंग को मिला के तुम्हारे फोर्टी मार्क्स आएंगे। मैं यहाँ पे तुम्हें फोर्टी मार्क्स करवा चुकी होंगी, ठीक है। यहाँ तुम्हें ग्रामर का करवा चुकी हूँ, पोएम का करवा चुकी हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा लाइट वेट देते हुए फिर यहाँ आई रीडिंग एंड राइटिंग, फिर से फोर्टी मार्क्स का तुम्हारा यहाँ पे आता है। तो इस तरीके से अगर हम जाएंगे ना तो तुम्हारा यहाँ तक, यानी कि ट्वेंटी सेकेंड के बाद में ट्वेंटी थर्ड फरवरी।
के मॉर्निंग तक, ट्वेंटी थर्ड फरवरी के मॉर्निंग तक जब हम क्लास ले रहे होंगे ना, तो तुम्हें लगेगा अस्सी परसेंट तो मेरा कोर्स हो चुका है, अस्सी परसेंट कोर्स हो चुका है, उसके बाद में भी तुम्हारे पास में दो दिन रहेंगे। तो दैट्स वाई मैंने यहाँ पे रीडिंग एंड राइटिंग रखा है, क्योंकि यहाँ पे फॉर्मेट बेस्ड पे चलेंगे। फिक्स लाइंस बता दूंगी मैं तुम्हें कि ये वाली लाइंस जो है वो लिख के आनी है and you don't have to think anything else, वहां जाकर के दिमाग में नहीं रखना है। फॉर्मेट के नंबर कैसे मिलता है, कंटेंट के नंबर कैसे मिलते हैं, कंटेंट में कौन सी लाइंस होनी चाहिए, कोटेशंस क्या क्या लिखने हैं, वो सब चीजें मैं ट्वेंटी थ्री फरवरी को टेन ए एम पे बताऊंगी तुम्हें। फिर आता है ट्वेंटी थ्री फरवरी का सेवन पी एम का स्लॉट, जिसमें हम फर्स्ट फ्लाइट करेंगे। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि आपने मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस कर लिए, राइट, लेकिन ऐसा भी होता है कि टेन परसेंट जो पार्ट है उसमें आपको थोड़ा सा दिक्कत आ रही है, तो मैं वहां पे फर्स्ट फ्लाइट में क्या करवाऊंगी, सबसे पहले नो डिटेल, अभी कोई डिटेल स्टडी नहीं होगी, डेफिनेटली डिटेल स्टडी, कोई कह भी रहा है ना कि मैं डिटेल स्टडी कराऊंगा तो डिटेल नहीं होगी यहाँ पे। फर्स्ट फ्लाइट में मैं तुम्हें समरी जिस्ट बताऊंगी, कैरेक्टर स्केचेस बताऊंगी, एज वेल एज कौन से क्वेश्चंस है उनको करेंगे हम यहाँ पे। उसके बाद में आ जाते हैं ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फरवरी को टेन ए एम में फुटप्रिंट्स विदाउट फीट के अंदर, फुटप्रिंट विदाउट फीट है, उसमें भी मैं आपको जस्ट बताऊंगी लेसन का, वो जो सारे की पॉइंटर्स होते हैं जिनसे तुम्हारा आंसर पूरा बन जाएगा, वो इन दोनों बुक्स में मैं करवा दूंगी कि ये लाइन से तुम्हारा आंसर बन जाएगा, चाहे शॉर्ट आता है चाहे लॉन्ग आता है, ये सारी चीजें मैं यहाँ पे बताऊंगी। इसमें भी कैरेक्टर स्केच कौन से इंपॉर्टेंट है, कौन से क्वेश्चंस तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है, वो सारी चीजें। तो रिपीटेशन हो रहा है, कैन यू सी दैट कि यहाँ मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन और साथ ही साथ में तुम्हारा रिविजन यहाँ पे हो जाएगा। देन ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को महा रिविजन, यानी एक तरीके की ऐसी क्लास जिसे तुम तो कभी छोड़ के जाने की हिम्मत भी नहीं करोगे। ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को मॉर्निंग में टेन ए एम पे हम करेंगे महा रिविजन। जो ये महा रिविजन होगा ना, ये सबका रिविजन होगा, इन सब पार्ट का रिविजन होगा कि तुमने इतने दिनों में जो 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 किया है वो सारी चीजें यहाँ पे वापस से रिवाइज की जाएगी। क्योंकि क्या करता है बच्चा, लास्ट टाइम पे रिविजन नहीं करता है, उसने सब पढ़ा है लेकिन जो रिवाइज कर लेता है ना, वो रिविजन ही उसका काम आता है। तुमने ज-, जरूर से भोली का चैप्टर, लेंचो का चैप्टर पढ़ा है, ध्यान है कुछ कुछ पॉइंट, लेकिन अभी पक्का पक्का कॉन्फिडेंस नहीं है। कॉन्फिडेंस गेन करना है तो दस ए एम जो कि पच्चीस फरवरी को है, महा रिविजन क्लास होगी, आना है तुम्हें। एंड देन आता है तुम्हारा सेवन पी एम पे सैंपल पेपर। इस सैंपल पेपर में सिर्फ सैंपल पेपर ही नहीं होगा, मैं फिर से बता देती हूँ, ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को जो सेवन पी एम पे क्लास होगी उसमें सिर्फ सैंपल पेपर नहीं होगा, उसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो तुम्हें एज इट इज गारंटीड, आपको बोल रही हूं मैं, वर्ड गारंटीड आपको मिलेंगे आपके क्वेश्चन पेपर में। क्योंकि बेसिकली आपका जो सीबीएसई का क्वेश्चन पेपर आता है ना, उसमें बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। तो इन क्वेश्चंस को कैसे अटेंड करना होता है, कैसे आपको कंपैरिजन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर आज तक आपने मेरी क्लासेस देखी है तो डेफिनेटली यू नो कि मैं कंपैरिजन बेस्ड, क्योंकि सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है आप लोगों को। जनरली जो फाइव मार्क्स का क्वेश्चन होते हैं उसके अंदर वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन आता है, कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आता है, आपकी थिंकिंग के बारे में पूछा जाता है कि अकॉर्डिंग टू यू ये कैसे होगा। तो ये सारी चीजें हम लोग करने वाले हैं in this plan, and I hope that I am going to see you soon there and will be waiting for you definitely. तो आपको क्या करना है, इस पूरे प्लान का एक बार स्क्रीनशॉट लेना है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये मैं कम्युनिटी पोस्ट पे भी डलवा दूंगी डेफिनेटली, एंड आपको मिल ही गया है यहाँ पे। बी देयर, कब से ten A M and seven P M. अब हो सकता है कितनी भी लंबी क्लास चले ये, मैं कोई टाइम बाउंडेशन के साथ में नहीं कर रही हूँ। और मैंने पहले भी बताया टाइम बाउंडेशन कभी रखना ही नहीं है, आपको टॉपिक बाउंडेशन रखना होता है। टाइम बाउंड करते हो तीन घंटे में कर लूंगा, तीन घंटे में दो घंटे तो तुम इधर उधर के दिमाग लगाते हो, लास्ट एक घंटे में उसको कवर करने की कोशिश करते हो। बेटर है टॉपिक बाउंडेशन रखेंगे और ये टॉपिक बाउंडेशन को रखते हुए हम आगे चलेंगे और इससे तुम्हारे डेफिनेटली मैं बोल रही हूँ कि तुम फुल स्कोर कर पाओगे। फुल स्कोर करने का मैं पूरा बता रही हूँ क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस पूरा जो ऑफलाइन का है, जो सीबीएसई में हमें ट्रेनिंग मिलती है कि किस तरीके से स्टूडेंट्स को पढ़ाना होता है, किस तरीके से बच्चों के क्वेश्चंस के आंसर्स को चेक करना होता है, कैसे आंसर्स जो होते हैं वो लिखने होते हैं, वो सब मैं तुम्हें बताऊंगी। So be there and I will be waiting for you. Till then have a great smile on your face. Bye bye.